नमस्कार, मैं पिंटू सिंह यादव आप सभी का स्वागत करते हैं Bhojpuri Rimjhim में। दोस्तों, भोजपुरी इंडस्ट्री में वैसे तो Khesari Lal Yadav को लेकर लगातार चर्चा होती रहती है, अपने गानों को लेकर, अपने फिल्मों को लेकर और अपने एक से बढ़कर एक हाई क्वालिटी के गाने को लेकर लगातार सुर्खियों में बने रहते हैं। लेकिन आए दिन कुछ उनके टीम के साथ भी ऐसी घटनाएं हो जाती है जिसको लेकर लगातार चर्चा बनी रहती है। दरअसल बात करें तो Khesari Lal Yadav के टीम में कई सारे ऐसे सदस्य हैं जो Khesari Lal Yadav के टीम के साथ जुड़कर जबरदस्त तरीके का काम करते हैं और जो खेसारी फैंस हैं वो उन लोगों को जमकर सपोर्ट करते भी नजर आते हैं। हालांकि वो एक अच्छे गाने भी लिखते हैं जिसकी वजह से उनका चर्चा होना लाजमी हो जाता है और Khesari Lal Yadav की टीम के लोगों को भी खेसारी फैंस जमकर प्यार देते हैं। लेकिन आए दिन जिस तरीके से गाना चोरी का आरोप लगता है तो उनके टीम में टीम में ग्रुपिज्म की बात सामने आने लगती है, जिसको लेकर तमाम तरीके की बातें होने लगती है। और इस कड़ी में एक और मामला सामने आया है Khesari Lal Yadav के टीम के सदस्य को लेकर, जो काफी ज्यादा चौंकाने वाला है। और मुझे लगता है कि वैसी चीजों पर Khesari Lal Yadav को खुद ब खुद आकर जो है उस पर कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए, उस पर ध्यान देना चाहिए, ताकि इस तरीके की समस्याएं जो हैं वो और किसी के साथ ना हो। दरअसल आपको पता होगा कि एक गाना छब्बीस भोजपुरी के यूट्यूब चैनल पर रिलीज हुआ है, बारात तोहार फिर जाई, जो Khesari Lal Yadav और Shilpi Raj की आवाज में है, लगन का गाना है और ये गाना दर्शकों को काफी ज्यादा पसंद आ रहा है। और इस गाने पर लगभग चार मिलियन के क्लब में इस गाने पर दो दिन में व्यूज मिलने वाले हैं। और ये गाना जो है मेन सेक्शन से लेकर म्यूजिक सेक्शन में सात नंबर पर ट्रेंड कर रहा है। लेकिन इस गाने को लेकर एक नया बवाल मच गया है और वो ये है कि इस गाने को प्रकाश परदेसी ने लिखा है, लेकिन प्रकाश परदेसी जब Khesari Lal Yadav के गाने को भेजे गाने के लिए तो उनके टीम का कहना है कि Khesari Lal Yadav ये गाना नहीं गाएंगे और उसी गाना को तोड़ मरोड़ कर कृष्णा बेदर्दी ने Khesari Lal Yadav से गवा दिया। दरअसल बात करें तो बारात तोहार फिर जाई वो ये गाना पहले गीतकार प्रकाश परदेसी ने खेसारी भैया को भेजा था। उस समय बोला गया कि ये गाना नहीं गाएंगे और फिर कृष्णा बेदर्दी ने अदल बदल के भैया से गवा दिए और नाम क्रेडिट खुद ले लिए। कृपया करके प्रकाश परदेसी जी को उनका क्रेडिट दीजिए, नहीं तो बहुत बुरा होगा। और उन्होंने विवेक सिंह, कृष्णा बेदर्दी, Khesari Lal Yadav, टीम खेसारी, अरुण देव, अंशु पांडे, गीतकार प्रकाश परदेसी, इस सबको टैग किया गया है और नोट में भी लिखा गया है कि जब तक क्रेडिट नहीं मिला तब तक प्रमोशन बंद रहेगा मेरे तरफ से, और भाई लोग आप लोग भी सपोर्ट करिए तब अकल ठिकाना आएगा। मतलब कि आप अंदाजा लगा सकते हैं कि Khesari Lal Yadav की टीम पर ही इस तरीके का कॉन्स्पिरेसी, इस तरीके का आरोप लग रहा है कि एक गाना दे रहा है व्यक्ति और उस गाने को रोककर खुद जो है थोड़ा बहुत बदल कर अपने से गवा दे रहे हैं। तो मुझे लगता है कि ये बहुत बुरी चीज़ है और ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए इंडस्ट्री में, और खास करके Khesari Lal Yadav की टीम के साथ। नहीं तो ऐसे होगा तो फिर वही लोग गाने दे पाएंगे और बाहर के लोग Khesari Lal Yadav को गाने नहीं दे पाएंगे, जिसके चलते हो सकता है कि दर्शक जो है कुछ दिनों के बाद उब जाएं और नई चीज़ें वैरायटी सुनने को ना मिले तो फिर उनके फैंस को पछतावा हो और Khesari Lal Yadav का भी स्टारडम डाउन हो सकता है। तो इस पर आपकी क्या राय है ये हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। धन्यवाद।